जैसा कि आप सभी को पता है, इंग्लैंड और इंडिया की सीरीज चली हुई है और जिसको DD free dish के प्लेटफॉर्म पर देखा जा सकता है, DD Sports 1.0 जो कि DD free dish पर ही अवेलेबल है। तो इसके रिगार्डिंग बहुत से कमेंट इसी प्रकार के आ रहे हैं कि DD free dish पर यह चैनल नहीं चल रहा है और कुछ दूसरे यूजर्स का भी कहना है कि यह चैनल कैसे देखा जा सकता है। पहले आप लोगों को समझना होगा कि ये चैनल किन किन लोगों का नहीं चल रहा। अगर वीडियो को फॉरवर्ड करके देखेंगे तो समझ में कुछ नहीं आएगा। कंप्लीट वीडियो देखिए। सबसे पहले यह चैनल उन लोगों के पास रिसीव नहीं होगा जिनके पास पेड डीटीएच है, यानी Videocon, Dish TV, Tata Sky etcetera. दूसरा, जिनके पास DD free dish लगा हुआ है और फिर भी यह चैनल नहीं चल रहा है, तो इसके कई रीज़न हो सकते हैं। पहला, आपने काफ़ी टाइम से अपना सेटअप बॉक्स रिट्यून नहीं किया है। दूसरा, आपके एंटीना पर लगी एलएनबी की पोजीशन सही नहीं है। तीसरा, आपका एंटीना हिला हुआ है। चौथा, आपकी वायर काफ़ी पुरानी हो चुकी है। और लास्ट में आता है आपके सेटअप बॉक्स की पावर सप्लाई। प्रॉपर वोल्टेज की सप्लाई ना होने के कारण सिग्नल में कमी आ जाती है। सभी का सॉल्यूशन हम यहाँ पर दे रहे हैं, लेकिन अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, नीचे लाल रंग का बटन है, साथ में बेल आइकन है, दोनों को दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। देखिए, सबसे पहले बात कर लेते हैं DD free dish यूजर्स के लिए। अगर आपने अपना सेटअप बॉक्स रिट्यून नहीं किया है तो सबसे पहले प्रोग्राम सेटअप में जाइए और यहाँ पर सेकंड लास्ट ऑप्शन मिलेगा ऑटो स्कैन का, तो इसको ऑटो स्कैन कर दीजिए। यहाँ पर इस प्रकार ऑटो स्कैन होगा, जैसे कि L N B frequency five one five zero है तो इसको कर दीजिए नाइन सेवन फाइव जीरो और फिर बाद में नाइन सेवन फाइव जीरो और यहाँ पर स्कैन मोड रखिए फ्री और ट्वेंटी टू के ऑफ रखिए। यहाँ पर ऑफ रहने के बाद ओके कर दीजिए तो आपके सभी चैनल्स आ जाएंगे। अगर आपके इस प्रकार नहीं आ रहे हैं तो एक काम कीजिए, सबसे पहले आप एडिट प्रोग्राम में जाइए और यहाँ पर सभी डिलीट ऑल प्रोग्राम का ऑप्शन मिलेगा, इनको डिलीट ऑल प्रोग्राम को ओके कर दीजिए, जिससे आपके सभी प्रोग्राम डिलीट हो जाएंगे। फिर दोबारा फिर वही ऑटो स्कैन कर सकते हैं। अगर फिर भी आपका नहीं आता तो आपको करना क्या है, प्रोग्राम सेटअप में जाइए, यहाँ पर add new program first option नज़र आएगा, जिसमें आपको सबसे पहले एल एन बी फ्रिक्वेंसी में डाल देना है नाइन सेवन फाइव जीरो। उसके बाद दोबारा फिर नाइन सेवन फाइव जीरो रख दीजिए और फिर रखना है आपको ट्रांस फ्रीक्वेंसी ग्यारह पाँच सौ पचास, ग्यारह पाँच सौ पचास और नीचे सिंबल रेट टू नाइन फाइव जीरो। इस प्रकार उनतीस पाँच सौ रखने के बाद पोलैरिटी वर्टिकल रखिए। अपने रिमोट से लेफ्ट राइट ये जो की हैं, लेफ्ट राइट अप डाउन की, इनसे ऑपरेट कीजिए तो आपका ये चेंज हो जाएगा। यहाँ पर हम इसको रखेंगे वी और ट्वेंटी टू के ऑफ रखिए, डैश स्विच ऑफ रखिए तो आपके सिग्नल यहाँ पर आ जाने चाहिए। अगर आपके केस में यहाँ सिग्नल नहीं आते, नीचे जैसे कि आप देख रहे हैं ऑरेंज है और ग्रीन है, तो ग्रीन सिग्नल आपके आने चाहिए। अगर ग्रीन नहीं आते तो आपको दूसरे कनेक्शन चेक करने होंगे, जैसे कि आपका वायर है, कनेक्टर है, एल एन बी स्क्यू है, और एंटीना है। जब आपके ये सारे सेट हो जाएंगे, यहाँ पर आपको सिग्नल देखने को मिल जाएंगे इस ट्रांसपोंडर पर, और जैसे ही सिग्नल आ जाएं तो ओके का बटन प्रेस कर दीजिए, यहाँ पर आपकी चैनल लिस्ट आ जाएगी। अब मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ चैनल लिस्ट को। यहाँ देख सकते हैं सभी के सभी 16 चैनल हमें मिल चुके हैं, जिसमें कि DD SPORTS यहाँ देख सकते हैं। यहाँ पर जैसे ही मैच स्टार्ट होगा तो DD SPORTS 1.0 हो जाएगा और जो पेड डीटीएच हैं वहाँ पर DD SPORTS 2.0। तो जैसे ही ये चैनल आपका आ जाए तो आप इंजॉय कर सकते हैं क्रिकेट मैच को। तो अब बात आती है सिग्नल ना आने पर क्या करें। सबसे पहले आपको अपनी LNB पोजीशन चेक करनी है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पूरी सेटिंग दिखा रखी है, सेटिंग को चेक कीजिए, उसके अकॉर्डिंग ही सेटिंग करेंगे तो आपके सिग्नल जरूर आएंगे। अगर आपके पास पेड डीटीएच है और आप DD FREE DISH को देखना चाहते हैं तो एक एक्स्ट्रा LNB के साथ अपने पेड डीटीएच पर लगाकर देख सकते हैं। अगर आप ऐसी सेटिंग देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट जरूर कीजिए, हम आपको आपके व्हाट्सएप पर ज़रूर इन्फॉर्मेशन देंगे। तो अगर अभी भी आपके मन में और कोई सवाल है नीचे कमेंट करना ना भूलें और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं अगली अपडेट में, तब तक धन्यवाद।